So hello everyone, so welcome to the twelfth class of daily vocabs जो हम करते हैं टेन वोकैब्स, और ये हम लोगों का थर्ड वीक है क्योंकि कल हम लोगों का टेस्ट हुआ था और ये थर्ड वीक का आज पहला वीडियो होगा। तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जो अभी तक कॉन्टीन्यूस नहीं रह पाए थे, क्योंकि मैंने कल कुछ लोगों के कमेंट्स पढ़े थे कि सर हम रिवाइज़ नहीं कर पाए थे, फिर हम हमारे एक दो वीडियोस मिस हो गए थे। तो अगर ऐसा केस है तो अभी से आप प्रण ले सकते हैं कि इस वीक मुझे पूरे कॉन्टीन्यूस सभी वीडियोस देखने हैं। और जितनी अभी तक वीडियोस आ चुकी हैं दो वीक्स में, यानी दो वीक्स का मतलब है कि तकरीबन हमने 120 वर्ड कर लिए हैं, तो उन सभी की जो वीडियोस हैं वो प्लेलिस्ट में पड़ी हुई हैं, तो वो आप जाके देख सकते हो। और बहुत लोग इसका पीडीएफ पूछते रहते हैं कि सर आप इसका पीडीएफ नहीं देते, तो इसका पीडीएफ आपको Telegram Channel में, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके पा सकते हो, क्योंकि वहाँ पे अपलोड कर दी जाती हैं आपकी पीडीएफ्स, ठीक है। और वहाँ पे आपको डेली क्विजेस भी मिलते हैं इंग्लिश के और जीएस के, जो कि सुपर इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके Airforce और Navy एग्जाम के लिए। तो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड है एबोरिजिनल। इसका मतलब होता है नेटिव या फिर मूल निवासी, यानी वहीं का रहने वाला। जैसे कि आप मान लीजिए कि आप दिल्ली में भी रहते हैं अपनी स्टडीज़ के लिए, प्रिपरेशन के लिए, लेकिन आप नेटिव हो सकते हैं कानपुर के, आप नेटिव हो सकते हैं इंदौर के। तो नेटिव का मतलब होता है जहाँ से आप ओरिजिनली बिलोंग करते हैं। इसको याद करने की ट्रिक है aboriginal are the original people of that place. तो एबोरिजिनल से ओरिजिनल आ रहा है, ठीक है, तो original people of that place, मतलब कि अगर आप ये ट्रिक नहीं भी याद रखोगे तो भी ये वर्ड अगर सिर्फ आप इतना याद रख लो कि ओरिजिनल, तो आप इसको ट्रिक को भी याद करने की उतना ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओरिजिनल का मतलब क्या होता है? जो चीज़ वहीं का हो, मतलब वहीं से मेरा मतलब है कि जो कोई आर्टिफिशियल ना हो, यानी बनाई हुई ना हो या फिर फेक ना हो, तो उस हिसाब से आप याद रख सकते हो कि ओरिजिनल मतलब कहीं ना कहीं मूल निवासी वहीं का रहने वाला, ठीक है। अगर आप ट्रिक के साथ अच्छा याद रख सकते हैं तो ट्रिक भी आप एक बार पढ़ सकते हैं। अगला वर्ड है हमारा एस। इसका मतलब होता है शानदार, सिनोनिम वर्ल्ड क्लास, ठीक है। अब इसको याद करने की ट्रिक क्या है? Milkha Singh is the ace in the race. अब जैसे ही आप एस सुनो तो आपको रेस आता है कि नहीं साउंड रेस का, या फिर ऐसा भी मैं आपको कह सकता हूँ कि जैसा ही जैसे ही आप एस देखें तो आपके माइंड में रेस आना चाहिए, और रेस आएगा तो उसके बाद मिल्खा सिंह का नाम आना चाहिए। तो फिर आप ये वर्ड कभी नहीं भूलोगे कि मिल्खा सिंह जो है वो एस हैं रेस में, यानी कि वो वर्ल्ड क्लास हैं, शानदार हैं अगर हम रेस की बात करें, ठीक है। अगला हमारा वर्ड है ऑगस्ट। जी हाँ, ऑगस्ट सिर्फ मंथ का ही नाम नहीं होता, बल्कि एक वर्ड भी होता है इंग्लिश में जिसका एक प्रॉपर मीनिंग होता है, और उसका मीनिंग होता है इंपॉर्टेंट या फिर महत्वपूर्ण, ठीक है। इसके मल्टीपल मीनिंग्स हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसी के अराउंड सारे मीनिंग्स जो हैं घूमते हैं।
तो इसको हम याद, जैसे कि दिव्य, भव्य, इसके ये और भी मीनिंग्स हैं। तो इसको याद करने की सिंपल ट्रिक है, August month is the August for India. अब यहाँ पे इंडिया ज़रूरी नहीं है, हो सकता है आपका बर्थडे अगस्त मंथ में होता हो तो आप इसको वैसे याद रख सकते हो कि August month is August for me, मेरे लिए अगस्त महीना अगस्त है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरा बर्थडे होता है, या फिर आपके भाई बहन का बर्थडे, या फिर कोई ऐसी चीज़ जो अगस्त में होती है। फिर जैसे भी आप इसको याद रखना चाहें, ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे इंडिया ही होना चाहिए, और अगर आप इंडिया से याद रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं। तो अगस्त का मतलब इंपॉर्टेंट या फिर महत्वपूर्ण या फिर भव्य, दिव्य, ये सारे ही वर्ड्स अगस्त के मीनिंग्स होते हैं। अगला वर्ड है हमारा इनोक्यूलस, सॉरी इनोक्यूअस। तो आप देख सकते हो ये स्पेलिंग इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो अगर आप स्पेलिंग कहीं सेपरेट लिख रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, तो आप इसको नोट कर सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब देखते हैं, इसका मतलब होता है सीधा साधा या फिर इनोसेंट, इनऑफेंसिव, ठीक है। इसको याद करने की ये ट्रिक है कि इनको दे दो रस क्योंकि ये है इनोक्यूअस, इनको दे दो रस क्योंकि यह है इनोक्यूअस, क्योंकि ये इनोसेंट हैं, सीधे साधे हैं, तो इस वजह से इनको पहले रस दे दो। लेकिन अगर आप इस इतनी लंबी ट्रिक नहीं याद करना चाहते हैं, वैसे तो इसमें भी ये वैसे ही आपको याद हो गया होगा ट्रिक जैसे मैंने आपको बोली, लेकिन आप इसको सिंपल ऐसे भी याद रख सकते हैं कि इनो इनोक्यूअस से इनोसेंट आ रहा है कि नहीं, बताइए। इनोक्यूअस से इनोसेंट तो आप याद ही रख सकते हो ना, और इनोसेंट का मतलब क्या होता है, सीधा साधा, इनोफेंसिव, भोला भाला, ठीक है। तो आप इतना ट्रिक नहीं याद रखना चाहते हो तो सिंपल इनोसेंट याद रखो, और इनोसेंट का मीनिंग तो आपको पता ही होगा। अगर आपको इनोसेंट का मीनिंग नहीं पता है तो आप ये ट्रिक के ऊपर जा सकते हो। फिर है हमारा अगला वर्ड एन्यूल, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो इसकी स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे डबल एन है, इस बात का ध्यान रखना है और इसको नोट कर लीजिएगा अगर आप नोट कर रहे हैं तो। एन्यूल इंपॉर्टेंट है और इसका मीनिंग अब आप कभी नहीं भूलोगे। इसका मीनिंग होता क्या है, इसका मतलब होता है रद्द करना है किसी चीज़ को, पोस्टपोन या फिर कैंसिल कर देना। पोस्टपोन और कैंसिल खैर अलग चीज़ हो जाएंगी, लेकिन इसका प्रॉपर मीनिंग होता है कैंसिल, एकदम रद्द कर देना। अब इसका मीनिंग, सॉरी ट्रिक क्या है, एनुअल फंक्शन को एनुअल कर दिया गया। तो ये बच्चा जो है उदास बैठा है, क्यों? क्योंकि इसके जो एनुअल फंक्शन होने थे उनको एनुअल कर दिया गया कोरोना के चलते। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं शॉर्ट स्टोरी बना के, ठीक है। कोरोना के चलते एनुअल फंक्शन को एनुअल कर दिया गया, यानी कि कैंसिल कर दिया गया। अगला हमारा वर्ड है सिक्स नंबर बैंटर। इसका मतलब होता है मजाक उड़ाना या फिर टीजिंग, ठीक है, किसी पे कमेंट पास करना, मजाक उड़ाना। अब इसको याद कैसे करेंगे हम, इसको याद करने की ट्रिक है when I enter they banter. अब देखिए बैंटर से एंटर आपको याद रख, रखना है, यानी कि बैंटर में एंटर का साउंड आ रहा है। तो जब आप एंटर का मतलब क्या होता है, जब आप प्रवेश करते हैं, घुसते हैं। तो जब आप प्रवेश करते हैं कहाँ पे, हो सकता है कहीं पे कॉलेज में, स्कूल में, तो आपका मजाक उड़ता है या फिर किसी का मजाक उड़ता है। कैसे भी आप इसको याद रख सकते हो, ट्रिक यही रहेगी कि when I enter they banter, यानी कि जब मैं घुसता हूँ तो वो मजाक उड़ाते हैं, ठीक है। अगला वर्ड देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड इज बाउंटीफुल। इसका मतलब होता है प्रचुर, यानी प्लेंटीफुल, बहुत अधिक मात्रा में होना।
तो कोहली हिट्स बाउंटीफुल बाउंड्रीज इसकी ट्रिक है। अब बाउंटीफुल से बाउंड्री वर्ड आ रहा है, ठीक है, और बाउंड्री आप जानते हो क्रिकेट में होती है, तो बाउंड्री कौन बहुत हिट करता है? कोहली। मतलब बहुत सारे प्लेयर्स हैं, लेकिन आप जिससे भी आप इसको याद रखना चाहते हैं, जिस भी प्लेयर से, उससे आप याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि कोहली हिट्स बाउंटीफुल बाउंड्रीज, यानी कि कोहली प्रचुर मात्रा में, यानी प्लेंटीफुल बाउंड्रीज मारते हैं, बहुत ज़्यादा बाउंड्रीज मारते हैं। फिर कोई भी प्लेयर जैसे कि मैंने बोला आप रख सकते हो, ठीक है। और देखिए अगर आपको आपको लगता है कि आप इससे कोई बेहतर ट्रिक बना सकते हैं तो बिल्कुल बनाइए, क्योंकि आपकी ट्रिक आपको ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगी, ठीक है। तो और उसको आप शेयर भी कर सकते हो अगर आपको लगता है कि नहीं इससे बेहतर ट्रिक मेरे पास है, ठीक है, तो आप उसको कमेंट में बता सकते हो। अगला वर्ड है हमारा नाग। नाग का मतलब होता है तंग करना या फिर टीज़ करना किसी को, ठीक है। तो अब इसको हम याद कैसे रखेंगे? याद करना इसको बहुत ही आसान है। इसको हम सिंपल नाग से यानी कि सांप से रिलेट करेंगे, जिसको नाग भी बोलते हैं। तो ये नाग सबको नाग कर रहा है, परेशान कर रहा है ये नाग जो है, ठीक है। या फिर आप कोई भी ऐसा विजुलाइज कर सकते हो कि कभी आपके घर में सांप निकला, फिर कहीं पे भी सांप निकला और उसने सबको तंग कर रखा था, तो आप उससे भी इसको रिलेट कर सकते हो ताकि आप भूलो नहीं चीज़ों को। और जब अभी हम इसका रिवीजन करेंगे तो आप देखिएगा कि कितने वर्ड्स आपको याद रहते हैं। अगला वर्ड है हमारा मटर, ठीक है। इसकी स्पेलिंग ध्यान से देखिए, डबल टी है यहाँ पे। इसका मतलब होता है फुसफुसाना यानी टू मरमर, धीरे धीरे बात करना। जैसे कि क्लास में जब हम लोग स्कूल जाते थे तो आपको याद होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जब धीरे धीरे बात करने लगते थे तो मरमरिंग साउंड आने लगता था और टीचर बोलती थी कि डोंट मरमर। तो मीनिंग ये हो गया। अब इसको याद कैसे रखेंगे? तो मटर छीलते हुए मटरिंग कर रही है, तो कोई है, आप किसी से भी आप रिलेट कर सकते हो कि मान लीजिए आपकी सिस्टर है, फिर कोई भी है, वो मटर छीलते हुए मटरिंग कर रही है, यानी कि फुसफुसा रही है, धीरे धीरे किसी से बात कर रही है, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा हाइपरबोल। ये वर्ड कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था, तो अब देखिए कितने लोगों ने सही आंसर दिया था। क्या आपने इसका सही आंसर दिया था? इसका सही मीनिंग है बढ़ा चढ़ाकर बोलना, यानी फिर एग्जैगरेशन। तो आप बताइए कमेंट में कि क्या आपने इसका सही आंसर दिया था कल या फिर नहीं। और उसके बाद अभी मैं आपको आज का क्वेश्चन ऑफ द डे भी बताऊंगा। तो इसका याद करने का ट्रिक क्या है? जब हाइपर हो जाते हैं तो फिर हाइपरबोल बातें करने लगते हैं। सिंपल आप हाइपरबोल से हाइपर याद रख सकते हो। तो हाइपर हम कैसा यूज़ करते हैं अपनी कॉमन लैंग्वेज में कि बहुत हाइपर हो जाना, यानी कि पारा हाई हो जाना, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना। तो जब लोग गुस्से में आ जाते हैं आ जाते हैं हाइपर हो जाते हैं, तो वो बढ़ा चढ़ाकर बातें बोलने लगते हैं, एग्जैगरेट करने लगते हैं बातों को, ठीक है। ऐसे आपको इसको याद रखना है। एग्जैगरेट की स्पेलिंग प्लीज़ नोट कर लीजिएगा अगर आप नोट कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे डबल जी है, ठीक है।
तो यहाँ हमारा ख़त्म होते हैं दस वर्ड्स और अब बारी आती है रिवीजन की। रिवीजन आपको पहले ही बता दिया हूँ कि इस वजह से हम लोग रखते हैं लास्ट में और एकदम मिक्स करके रखते हैं, उसी ऑर्डर में नहीं, ताकि चीज़ों को रिटेन किया जा सके। क्योंकि सिर्फ पढ़ लेना एक तो होता है, कुछ लोग को लगता है कि सिर्फ किताब ले आने से ही एग्ज़ाम निकल जाएगा, फिर दूसरे लोग आते हैं कि चलो वो थोड़ा एक स्टेप अहेड आते हैं, यानी कि थोड़ा आगे बढ़ते हैं और वो किताब लाते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है पढ़ लिया। फिर तीसरे लोग होते हैं वो जो किताब लाते हैं, पढ़ते हैं और उसको री रिवाइज़ करते हैं, उन्हीं लोगों का एग्ज़ाम क्लियर होता है। क्यों? क्योंकि दिमाग में जितना चीज़ें हैं उस उसी के बेसिस पे आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा, समझ रहे हो आप, ना कि आपकी किताब में कितनी चीज़ें लिखी, क्योंकि किताब वहाँ पे अलाउड नहीं होगी। आपके ब्रेन में, मेमोरी में कितनी चीज़ें फीड हैं उसके बेसिस पे ही आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, और वो इसी वजह से जब रिवाइज़ करोगे तो ही आपके माइंड में वो चीज़ स्टोर होगी। तो चलिए अब रिवीजन करते हैं। पहला वर्ड है बैंटर्स, और इसमें आपका स्कोर कितना आया, मैं बार बार ना मुझे बोलना पड़े, आपको ये बताना होता है कि आपका इसमें स्कोर कितना आया दस में से। तो बैंटर इसको हमने कैसे याद किया था? तो इसको हमने एंटर से याद किया था कि when I enter they banter, यानी कि जब मैं घुसता हूँ तो मजाक उड़ाते हैं, तो बैंटर का मतलब हो जाएगा मजाक उड़ाना, ठीक है। फिर अगला वर्ड है हमारा बाउंटीफुल। बाउंटीफुल को हमने बाउंड्री से याद किया था कि कोहली हिट्स बाउंटीफुल बाउंड्रीज, यानी कि प्रचुर मात्रा में या फिर प्लेंटीफुल। अगला वर्ड है हमारा नाग। इसको हमने कैसे याद किया था कि ये नाग सबको तंग करता रहता है, तो नाग का मतलब हो जाएगा तंग करना है, फिर टीजिंग। अगला है मटर। मटर को हमने कैसे याद किया था कि वो मटर छीलते हुए मटरिंग कर रही है, यानी कि फुसफुसा रही है, धीरे धीरे बात कर रही है, मरमरिंग कर रही है। तो मटर का मतलब हो जाएगा धीरे धीरे बात करना, फुसफुसाना या फिर टू मटर, यानी कि मटर का मतलब भी वही होता है, मरमरिंग साउंड क्रिएट करना। फिर अगला है हाइपरबोल। इसको हमने कैसे याद किया था कि जब वो हो जाता है हाइपर तो वो बढ़ा चढ़ा कर बातें बोलने लगता है, ठीक है। तो इसका मतलब हो जाएगा बढ़ा चढ़ा कर बोलना या फिर एग्जैगरेट, ठीक है। और फिर अगला वर्ड था हमारा एनुअल। एनुअल को हमने कैसे याद किया था कि एनुअल फंक्शन जो है वो कोरोना के चलते रद्द हो गए, इस वजह से वो उदास है। तो इसका मतलब क्या होगा, एनुअल का मतलब रद्द हो जाना या फिर कैंसिल हो जाना, ठीक है। कोरोना के चलते एनुअल फंक्शन एनुअल हो गए। अगला है इनोक्यूअस। इसको हमने सिंपल कैसे याद किया था, इनोसेंट से। तो इनोसेंट का मतलब भोला भाला, ठीक है। तो इस इनोक्यूअस का मतलब भी हो जाएगा जो इधर उधर की बातें ना करे। फिर इसको हमने वैसे भी याद किया था कि ये आ, इनको रस दे दो और क्योंकि ये हैं सीधे साधे, तो जो इनऑफेंसिव, ठीक है। अगला अगस्त। तो अगस्त हमने कैसे याद किया था कि August month is August for me, यानी it is important for me, तो इसका मतलब इंपॉर्टेंट हो जाएगा। एस को हमने कैसे याद रखा था, एस को हमने रेस याद रखा था। तो रेस कौन करता है इंडिया में, हमारा कौन सबसे ज़्यादा फेमस है रेस के लिए, मिल्खा सिंह। तो Milkha Singh is ace in the race, यानी कि वर्ल्ड क्लास है वो रेस में, ठीक है। एबोरिजिनल को हमने कैसे याद किया था, सिंपल ओरिजिनल से। ओरिजिनल का मतलब हो जाएगा नेटिव या फिर मूल निवासी, मूल रूप से वहीं के रहने वाले, ठीक है। तो ये रिवीजन हो गया। आप जल्दी से बताइए कितने मार्क्स आए, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए देता हूँ कि आज का कौन सा क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। तो उम्मीद करता हूँ आपने अपना स्कोर लिख दिया होगा कमेंट में। और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है मॉर्न। इसका आंसर आपको कल मिलेगा, जैसे कल के क्वेश्चन का आंसर आज आप लोगों को मिला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए। टारगेट रखते हैं इस वीडियो में 400 लाइक्स का, और ये टारगेट अचीव होते ही हम लोगों को एक खुशी मिलती है, मोटिवेशन मिलता है, ताकि हम और ऐसी वीडियोस आपके लिए बेहतर कंटेंट इंप्रूव करके लाएं। और शेयर ज़रूर कर दें इस वीडियो को जहाँ पे भी आप कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उन्हें भी ये जो पेड क्लासेस लेनी पड़ती हैं और तब भी उतना क्वालिटी नहीं मिलता, उन्हें भी इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके। और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को ताकि आपको नोटिफिकेशन हर वीडियोस के मिलते रहें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल नए वोकैब्स के साथ।